हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें स्मार्ट एंड लीगल गाइडेंस को एंड बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को 20 ऐसे कानून बताऊंगा जो हर भारतीय को पता होने चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला आता है हमारा दिल्ली रेंट कंट्रोल एक्ट 1958। उसका सेक्शन 14 हमारा कहता है कि यदि आप दिल्ली में रह रहे हैं तो आपका मकान मालिक आपको बिना नोटिस दिए ज़बरदस्ती मकान खाली नहीं करा सकता है। तो ये एक हमारा अधिकार। दूसरा हमारा है मैक्सिमम रिटेल प्राइस एक्ट 2014। कोई भी शॉपकीपर डिमांड नहीं कर सकता मैक्सिमम रिटेल प्राइस से ज़्यादा किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर, लेकिन जो कंज्यूमर है वो उत्पाद कर सकते हैं शॉपकीपर से कि बार्गेन कर सकते हैं शॉपकीपर से, जिससे कि उन्हें मैक्सिमम रिटेल प्राइस से कम प्राइस में अपना प्रोडक्ट मिल सके। तीसरा हमारा आता है मोटर व्हीकल एक्ट 1988 सेक्शन 185 सेक्शन 202। ड्राइविंग के समय यदि आपके 100 ml ब्लड में अल्कोहल का केवल 30 मिलीग्राम से ज़्यादा मिलता है तो पुलिस बिना वारंट के आपको गिरफ्तार कर सकती है। चौथा हमारा आता है इंडियन सेरेस एक्ट 1887। कोई भी होटल, चाहे वो फाइव स्टार ही क्यों ना हो या सेवन स्टार हो, आपको फ्री में पानी पीने या वॉशरूम यूज़ करने से रोक नहीं सकता है। Fifth, code of criminal procedure section 46। किसी भी महिला को शाम छः बजे के बाद और सुबह छः बजे से पहले गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। महिला को अरेस्ट सिर्फ इन दोनों टाइमिंग के बीच में ही करना पड़ेगा। सिक्स्थ हमारा आता है मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961। इसके अंदर है कोई भी कंपनी प्रेग्नेंट लेडी को जॉब से नहीं निकाल सकती। ऐसा करने पे मैक्सिमम थ्री साल की जेल हो सकती है। अब सेवन्थ हमारा आता है motor vehicle act. Motor vehicle act of section 129 में साफ साफ लिखा हुआ है टू व्हीलर्स के अंदर हेलमेट पहनना जरूरी है। सेक्शन 128 के अंदर लिखा हुआ है कि अगर टू व्हीलर व्हीकल है तो उसके अंदर मैक्सिमम टू परसेंट सीटिंग होनी चाहिए। और लेकिन अगर ट्रैफिक पुलिस वाले आपकी बिना परमिशन के चाबी निकाल लेते हैं आपकी कार या मोटरसाइकिल की, तो वो टोटली इलीगल है। तो आप उनके ऊपर एक लीगल एक्शन ले सकते हैं प्रेजेंट कांस्टेबल या फिर ऑफिसर पे। एट है Indian penal code IPC section 166 A। उसके अंदर पुलिस ऑफिसर एफआईआर लिखने से मना नहीं कर सकते। अगर वो ऐसा करते हैं तो उन्हें छः महीने से एक साल तक की सज़ा यानी जेल इम्प्रिजमेंट हो सकती है। नाइन्थ आता है हमारा Indian penal code for prejudice section 498। इसके अंदर लिखा है कि कोई भी मैरिड पर्सन अपनी सहमति यानी कि अपनी कंसेंट के साथ फिजिकल रिलेशनशिप बना सकता है कोई भी अनमैरिड गर्ल या फिर विडो वुमेन्स के साथ। ऐसा करने पर ये क्राइम की कैटेगरी में नहीं माना जाएगा।
टेंथ, पुलिस एक्ट 1861। कोई भी पुलिस ऑफिसर, कांस्टेबल हमेशा ही ड्यूटी पर होते हैं, चाहे उन्होंने यूनिफॉर्म पहनी हो या ना पहनी हो। यदि कोई व्यक्ति इस अधिकार से कोई शिकायत करता है तो वह यह नहीं कह सकता कि वह उन वो पीरियड की मदद नहीं कर रहा है क्योंकि वह ड्यूटी पर नहीं है, क्योंकि पुलिस ऑफिसर हमेशा ड्यूटी पर रहते हैं, चाहे वो यूनिफॉर्म में हो या ना हो। इलेवेंथ हमारा आता है डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005। अगर कोई दो एडल्ट बॉयज़ और गर्ल्स चाहते हैं कि अपना एक ओन लव रिलेशनशिप बनाने को, तो वो इलीगल नहीं माना जाएगा। और अगर उनके आप बीच में एक चाइल्ड बॉर्न होता है तो वो भी इलीगल नहीं माना जाएगा, बल्कि चिल्ड्रंस को राइट्स पूरा पूरा दिया जाएगा फादर्स की प्रॉपर्टी में से। Twelfth, Hindu marriage act section thirteen में लिखा गया है कि डिवोर्स फॉलोइंग ग्राउंड्स के अंदर लिया जा सकता है। हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि पति या पत्नी कोर्ट में तलाक के लिए या डिवोर्स के लिए एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। सबसे पहला हमारा आता है एडल्ट्री। एडल्ट्री का मतलब मैरिज के बाद बाहर फिजिकल रिलेशनशिप बनाना तब ले सकते हैं, और फिजिकल और मेंटल हैरेसमेंट यानी परेशान करना वो जब कर सकते हैं, बिना बताए छोड़कर जाना तब कर सकते हैं, हिंदू रिलीजन को छोड़कर जाना तब कर सकते हैं, कोई और धर्म जब अपनाते हैं, पागलपना हो, लाई लाइलाज बीमारी हो, या फिर वैराग्य लेना हो, और या फिर सात साल तक कोई भी अता पता ना हो के आधार पर कोई भी हस्बैंड या वाइफ डिवोर्स की एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं कोर्ट के अंदर। यही मैंने एक नॉलेज का पॉइंट ढूंढा था। इसके अंदर लिखा गया है कि बहुत ही कम लोगों को पता होगी ये बात कि अगर उनका गैस सिलेंडर खाना खाना बनाते समय फट जाए तो आप जान और माल यानी कि लाइफ और गुड्स की भरपाई के लिए गैस कंपनी से 40 लाख रुपए तक अपना कंपनसेशन के हकदार होंगे। Fourteenth, Hindu adoption and maintenance act 1956। इसके अंदर लिखा है यदि आप हिंदू हैं और आपके पास आपका पुत्र है, पोता है और परपोता है, तो आप किसी दूसरे लड़के को गोद नहीं ले सकते हैं। साथ ही गोद लेने वाले व्यक्ति और गोद लिए जाने वाले बच्चे के बीच में कम से कम 21 वर्ष का अंतर होना जरूरी है। फिफ्टींथ, ऑटोमोटिव अमेंडमेंट बिल 2016। यदि आपका किसी दिन चालान कट गया बिना बिना हेलमेट के या फिर कोई भी किसी भी अन्य कारण की वजह से, फिर तो फिर दोबारा उसी अपराध के लिए आपका चालान नहीं काटा जा सकता है, लेकिन कोई और रीजन से आपका चालान जरूर काट सकते हैं। सिक्सटीन, इनकम टैक्स एक्ट 1961।
अगर आपने टैक्स के रूल्स फॉलो नहीं करे, उल्लंघन किया है, तो इसके अंदर टैक्स रिकवरी ऑफिसर आपको क्लियरली गिरफ्तार, अरेस्ट कर सकते हैं। लेकिन अरेस्ट करने से पहले टैक्स रिकवरी ऑफिस ऑफिसर को आपको नोटिस भेजना पड़ेगा। उसके बाद केवल टैक्स कमिश्नर ही फैसला करते हैं कि आपको कितनी देर तक हिरासत में रह, रहना पड़ेगा। सेवनटीन्थ कोड ऑफ पेनल्टीज 1973, इसमें है कि केवल लेडी पुलिस ऑफिसर ही महिलाओं को अरेस्ट करके पुलिस स्टेशन ले जा सकती हैं और मेल पुलिस ऑफिसर्स को महिलाओं को गिरफ्तार करने का अधिकार नहीं है। इतना ही नहीं, महिलाओं महिलाएं शाम के छः बजे से सुबह छः बजे के बीच में पुलिस स्टेशन जाने से मना भी कर सकती हैं। लेकिन एक सीरियस अगर क्राइम होता है तो मामले में मैजिस्ट्रेट में लिखित आदेश उनसे लेकर ही मेल पुलिस ऑफिसर किसी भी महिलाओं को गिरफ्तार कर सकता है। Eighteenth foreign contribution regulation act F C R A two thousand ten. अब इस एक्ट को बताने के अंदर आपको थोड़ा सा शौक लगेगा। जैसे कि यदि आप किसी कंपनी से कोई भी फेस्टिवल के ऊपर जब हम कोई गिफ्ट लेते हैं या फ्री में कोई भी गिफ्ट मिलता है तो इसको आ, माना जाता है कि ये आपने रिश्वत ली है या फिर घूस ली है। इस जुर्म के लिए आपको सज़ा भी हो सकती है। नाइनटीन्थ लिमिटेशन एक्ट 1963, यदि आपका ऑफिस आपको सैलरी नहीं देता है तो आपको आ, पास राइट है कि आप तीन साल के अंदर अंदर रिपोर्ट उस ऑफिस के खिलाफ दर्ज करा सकते हैं। लेकिन यदि आप तीन साल के बाद रिपोर्ट दर्ज कराते हैं तो आपको कुछ हासिल नहीं होगा। लास्ट यानी कि twenty Indian penal code IPC का सेक्शन 294, अगर आप ऑब्सीन ऑब्सीन एक्टिविटी का मतलब होता है अश्लील हरकत करते हुए पकड़े जाते हैं पब्लिक प्लेसेस के अंदर, तो आपको इम्प्रिजमेंट हो सकती है तीन महीने तक की। लेकिन ये आईपीसी के अंदर पूरी डेफिनेशन ऑब्सीन एक्टिविटी को क्लियरली डिफाइन नहीं किया गया है। इसी वजह से पुलिस जो है मिसयूज करती है इस कानून का।